दोस्तों आप सभी का स्वागत है यहाँ पे एपिसोड नंबर थर्ड में। तो आज मैं बात करने वाला हूँ that time I will reincarnate as a slime season number three के बारे में और एपिसोड नंबर थर्ड के बारे में। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नीचे comment भी कर दीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे जो है हाथ जोड़ के विनती है कि आप लोग मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। अगर आप 40 comment कर देते हो तो मैं आपके लिए अगली वीडियो जल्दी लेके आऊँगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में यहाँ पे जो टियारा होती है ये बोल रही होती है कि मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा। तभी यहाँ पे जो एल्फ लेडी होती है ये बोलती कि वैसे यकीन तो मुझे भी नहीं हो रहा, लेकिन हमने यहाँ पे जो जो सैली मैन है उसे जो है खो दिया है। कल हम लोग यहाँ पे उसको देखने गए थे, लेकिन हमें पता चला कि यहाँ पे वो जो है अब नहीं रहा, वो जो है यहाँ पे मर चुका है। तुम लोगों की तरह ही मैं भी यहाँ पे इस मौत को स्वीकार नहीं कर पा रही, लेकिन ये सच बात है कि वो मर चुका है। जिसके बाद यहाँ पे एक लड़का बोलता है कि हो सकता है कि यहाँ पे कोई गलती हो, क्योंकि यहाँ पे जो सैली मैन है वो जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा ताकतवर है और वो जो है एक डेमन लॉर्ड है। तुम्हें यहाँ पे डेमन लॉर्ड को कोई कमज़ोर बंदा नहीं समझना चाहिए। तभी यहाँ पे लेपस आ जाता है और ये बोलता है कि मुझे आप लोगों से कुछ कहना है। तभी यहाँ पे टियारा कहते हैं कि ये बहुत अच्छी बात है कि तुम यहाँ पे जो सेफली वापस आ गए हो, लेकिन तुमने यहाँ पे जो वेल्टन है उसे जो है कैसे हराया। तो यहाँ पे लेपस कहता है कि वेल्टन को हराने के लिए यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई, लेकिन हमने तब उससे फाइटिंग करी जब यहाँ पे जो पूर्णमासी का चांद वो जो था वहाँ पे प्रेजेंट था। इसके कारण यहाँ पे जो वैम्पायर हैं वो जो है बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं और हमने उससे फाइटिंग करी और मैं यहाँ पे बच के आ गया। मैं कोई सैलमन की तरह यहाँ पे बेवकूफ़ थोड़ी हूँ। तभी यहाँ पे एक और जोकर बोलते हैं कि तुम यहाँ पे सैलमन के बारे में कुछ भी मत बोलो। तो यहाँ पे ये बोलता है कि नहीं मैं तो बोलूँगा। जिसके बाद ये दोनों फाइटिंग करने लग जाते हैं। तभी यहाँ पे लड़का बोलता है कि तुम दोनों फाइटिंग करना बंद कर दो, क्योंकि तुम दोनों को मैंने जो है चुना है। अगर तुम दोनों यहाँ फाइटिंग करोगे तो यहाँ पे ऐसा लगेगा कि मैंने यहाँ पे कोई गलती कर दी और मैं यहाँ पे एक जो बुरा बंदा हूँ। जिसके बाद यहाँ पे जोकर बोलता है कि मुझे माफ़ कर दो, तो यहाँ लेपस बोलता है कि मुझे भी माफ़ कर दो। तभी यहाँ पे जो एल्फ लेडी होती है ये बोलती है कि वैसे मुझे नहीं पता कि आखिरकार हुआ क्या है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे ये बात जो है कंफर्म है कि यहाँ पे जो सलमन है वो जो है मारा गया है, वो भी जो है यहाँ पे एक जो है डेमन लॉर्ड के हाथों। लेकिन मैं यहाँ पे बहुत खुश हूँ कि जो लेपस है वो जो है यहाँ पे वापस आ गया है। जिसके बाद यहाँ पे लड़का बोलता है कि उन लोगों ने यहाँ पे जो हमसे सब कुछ छीन लिया है। यहाँ पे उन्होंने जो सलमन है उसको भी मारा और यहाँ पे हमारी जो ज्वेलरी थी और जो पैसे थे उनको भी छीन लिया। जिसके बाद यहाँ पे एल्फ लड़की बोलती कि मुझे पता चला कि उनको यहाँ पे जो है किसी स्लाइम ने मारा है। तभी यहाँ पे जो लड़का होता है ये बोलता है कि अगर हमें यहाँ पे जो पूरा वर्ल्ड है उस पे जो है यहाँ पे जो कब्जा है वो करना है तो हमें यहाँ पे इन लोगों का कुछ जो है करना पड़ेगा। यहाँ पे इन लोगों ने हमें जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत दी है। यहाँ पे इन्होंने जो हमारे बंदे हैं उनको भी मारा है और यहाँ पे हमारे पैसे भी ले लिए। अब जो है हम इनको नहीं छोड़ने वाले। इन सभी को इन सब चीज़ों की जो कीमत है वो जो है चुकानी पड़ेगी। जिसके बाद लैपस यहाँ पे जो है गुस्सा हो जाता है और एक ईवल सी स्माइल देता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि यहाँ पे होली एम्पायर लुपिनस को दिखाया जाता है और जहाँ पे एक लड़की जो है वॉक कर रही होती है और ये कहती है कि यहाँ पे इस कंट्री के अंदर जो सोशल इक्वलाइजेशन है वो जो है आ गया है। इस कंट्री ने अपना पूरा गोल यहाँ पे जो है प्राप्त कर लिया है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने सारा कुछ जो अपना ट्रेजर है वो जो है गॉड को दे दिया है।
जिस
इसके बाद ये एकदम से एक लड़की को याद करने लग जाती है, जिसके बाद ये लड़की बोल रही होती है कि यहाँ पे अगर तुम्हें लगे कि तुमने सब कुछ खो दिया है तो वापस आ सकती हो।
तो
यहाँ पे ये लड़का बोलता है कि वैसे मैं यहाँ पे हमेशा उसके शेल्टर है उसमें नहीं रह सकता, मुझे यहाँ पे जो बहुत सारी चीज़ें हैं वो जो है करनी है। मैं जब से इस दुनिया में आया हूँ मुझे पता चला कि यहाँ पे अगर तुम ताकतवर हो तभी तुम यहाँ पे खड़े हो पाओगे, इसलिए मैंने यहाँ पे अपनी स्ट्रेंथ को जो फाइंड आउट करने के लिए जो तलाश है वो जो है शुरू कर दी। नेक्स्ट सीन में एक बंदा यहाँ पे एक बीस्ट को मार रहा होता है और ये जो होता है यहाँ पे उस बीस्ट को मार देता है और हम देखते कि ये लोग असल में यहाँ पे जो एक छोटे बच्चे की जो जान है वो जो है बचा रहे थे। यहाँ पे जो लड़का होता है ये बोलता है कि फाइनली मुझे मिल चुका है कि मुझे अब कैसा बनना है, मुझे यहाँ पे जो है स्ट्रॉन्ग बनना है। जिसके बाद ये लड़का यहाँ पे जो होली चर्च होता है उसको जो है ज्वाइन कर लेता है, लेकिन यहाँ पे लड़ाई के अंदर इनका कैप्टन मर जाता है, जिसके बाद ये लड़का इनका जो है कैप्टन बन जाता है।
जिस
इसके बाद ये लड़का बोलता है लेकिन मुझे बाद में रियलाइज़ हो गया था कि यहाँ पे जो कैप्टन थे और जो उनके भाई थे वो जो थे यहाँ पे वैम्पायर थे। जिसके बाद ये जो होता है दोनों से लड़ने के लिए आ जाता है। ये बोलता है कि ये दोनों यहाँ पे जो इंसान का रूल है उसको जो है बदल रहे हैं, मुझे इनको हराना ही पड़ेगा। यहाँ पे जो होता है लड़का इनसे जो होता है फाइटिंग कर रहा होता है। अब इन दोनों के साथ फाइटिंग करने के बाद यहाँ पे लड़का इन दोनों को हरा देता है और खुद भी बेहोश हो जाता है। तब यहाँ पे जो लीजा होती है वो यहाँ पे आ जाती है और ये बोलती है कि आखिरकार ये सब क्या हो रहा है।
जिस
इसके बाद लीजा इन दोनों बंदों को यहाँ पे देखती है कि ये बंदे यहाँ पे जो है मर चुके हैं। ये बोलते कि तुम दोनों मेरे जो है बहुत ज़्यादा कीमती बंदे हो, तुम दोनों मुझे अकेले छोड़ के नहीं जा सकते। जिसके बाद लीजा अपने मैजिकल पावर का इस्तेमाल करती है और यहाँ पे इन दोनों को जिंदा जो है कर देती है। फिर यहाँ पे लीजा इस लड़के के पास आती है और ये बोलती है कि तुम भी नहीं मर सकते, तुम्हारे अंदर यहाँ पे जो है एक गलत फहमी ने जन्म ले लिया है, तुम्हें क्या लगता है कि तुम यहाँ पे जो ईवल चीज़ है उसको जो है दूर कर सकते हो, और वैसे तुम्हारी नज़र में जो ईवल चीज़ है वो क्या होती है, आखिरकार तुम कैसे डिसाइड कर सकते हो कि यहाँ पे कौन बंदा ईवल है और कौन बंदा यहाँ पे जो है अच्छा है। लेकिन फिर भी मैं तुम्हें एक हफ्ता दूंगी क्योंकि तुमने यहाँ पे मेरे सबसे कीमती बंदों को जो है हराया है और सबसे पावरफुल बंदे को। तो मैं चाहती हूँ कि तुम यहाँ पे जो सेवन डे ट्रायल होने वाला है उसको जो है दो। जिसके बाद लीजा यहाँ बोलती कि मैं बिल्कुल भी मजाक नहीं कर रही। जिसके बाद यहाँ पे ये लड़का जो होता है ट्रायल के लिए पहुँच जाता है और ये यहाँ पे फाइटिंग करने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन यहाँ पे लीजा जो है इसको हरा देती है और ये इनका जो है गुलाम बन जाता है। जिसके बाद ये लड़का यहाँ पे जा रहा होता है और ये बोलता है कि मैंने यहाँ पे पता किया जो वैम्पायर होते हैं वो जो है यहाँ पे अलग अलग तरह के होते हैं। यहाँ पे कुछ वैम्पायर इंसानों को मार डालते हैं, लेकिन यहाँ पे जो लीजा है और जो यहाँ पे बाकी बंदे हैं वो जो है यहाँ पे इंसानों को नहीं मारते, वो उनकी हड्डियों को नहीं कुचलते। वो लोग सिर्फ यहाँ पे जो इंसान का थोड़ा खून होता है वो जो है ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे वो जो है हाई लेवल के वैम्पायर है और वो बिना खून के ज़िंदा नहीं रह सकते।
हैं।
इसके बाद ये कहता है कि यहाँ पे चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे यहाँ पे जो लीज़ा है उसकी जो है रक्षा करनी पड़ेगी। और ये जो होता है उसके महल में जो है जा रहा होता है।
जिस
इसके बाद एक बंदा बोलता है कि लोबुरो मेरा जो भाई है वो जो है मर गया है, जिसका नाम रोन था। तो यहाँ पे लोबुरो जो होता है ये बोलता है कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है, मुझे जो है इस बात पे बिल्कुल जो है ट्रस्ट नहीं हो रहा, क्योंकि यहाँ पे जो रोए हैं वो जो है बहुत ज़्यादा पावरफुल बंदे थे। जिसके बाद यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि नहीं मैं सच बोल रहा हूँ, लास्ट नाइट यहाँ पे कुछ जो घुसपैठिए आ गए थे और उन लोगों ने यहाँ पे रे को जो है मार दिया था।
यहाँ
जिसके बाद यहाँ पे लोबुरो बोलता है कि जो रोए थे वो जो थे यहाँ पे कमज़ोर बंदे नहीं थे और वो यहाँ पे बिल्कुल फिट बैठते थे जो डेमन लॉर्ड का टाइटल था उसके लिए।
उस
अगर यहाँ पे किसी बंदे ने उनको हराया है इसका मतलब वो बंदा बहुत ज़्यादा ही स्ट्रांग होगा और उसके अंदर बहुत ज़्यादा दम होगा। जिसके बाद यहाँ पे लोबुरो बोलता है कि आप चिंता मत लीजिए, यहाँ पे जो लीजा है वो जो है यहाँ पे सब कुछ संभाल लेंगी। तो यहाँ पे सोल्जर बोलता है कि इसी बात की यहाँ पे जो है चिंता है, क्योंकि यहाँ पे जो रोए है वो जो है मर चुका है और यहाँ पे जो बंदे हैं वो जो है हमारे ऊपर अब जो है विश्वास करना बंद कर देंगे और साथ ही जो यहाँ पे ड्रैगन है वो भी जो है अब जिंदा हो चुका है। अब मुझे पता नहीं कि आखिरकार मुझे जो है क्या करना चाहिए।
तो यहाँ
यहाँ पे जो लोबुरो होता है ये बोलता है कि वैसे मुझे यहाँ पे ड्रैगन के बारे में ज़्यादा कुछ तो पता नहीं, लेकिन यहाँ पे मैंने जो है उससे एक बार जो है यहाँ पे फाइटिंग कर रखी है, लेकिन बड़ी मुश्किल से मैं भाग पाया हूँ। तभी यहाँ पे जो सोल्जर होता है ये बोलता है कि वैसे तुम्हें याद होगा कि हमें जो टेम्पर के खिलाफ जो वॉर है उसको भी जो है जीतना है। तो यहाँ पे ये बोलती है कि हाँ मुझे बिल्कुल याद है, इसलिए मैंने यहाँ पे जो टाइम टेबल है उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं किए हैं। फिर नेक्स्ट सीन में ये लोग लीजा के पास पहुँच जाते हैं और यहाँ पे रीजा बोलती कि अच्छा जो रे है वो जो है मारा गया और ये जो है यहाँ पे जो लास्ट नाइट थी उस दिन जो है हुआ है, लेकिन यहाँ पे तुम लोग चिंता मत लो, हम जो है कुछ ना कुछ कर लेंगे, लेकिन यहाँ पे हमें जो इवल ड्रैगन है उसको जो है यहाँ पे स्टॉप करना पड़ेगा पहले। तो यहाँ पे लोबुरो बोलता है क्या आप जो यहाँ पे रे हैं उनको जो है नहीं ढूंढ रहे? तो यहाँ पे ये बोलती है कि मैं उनको ढूंढ लेती, लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये है कि वो मेरी जो है रेंज से बाहर है, अगर वो मेरी रेंज के अंदर होता तो मैं यहाँ पे उसको जो है रिवाइव कर देती। यहाँ लोबुरो बोलते कि मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं यहाँ पे उस जासूस को पकड़ नहीं पाया, अगर मैं उस चोर को पकड़ लेता तो यहाँ पे जो है ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो यहाँ पे लीजा बोलते कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, तुमने यहाँ पे बस जो है मेरे ऑर्डर माने हैं, इसलिए तुम यहाँ पे जो है चिंता मत लो। तब यहाँ पर सोल्जर बोलता है कि मेरा जो भाई है वो जो है आपकी उम्मीदों पे खड़ा नहीं उतर पाया, इसलिए आप उसे जो है यहाँ पे भूल जाइए। इसके बाद ये बोलती है कि तुम यहाँ पे कुछ भूल रहे हो जो यहाँ पे ड्रैगन है वो जो है जिंदा हो चुका है और साथ में एक स्लाइम आ चुका है जो यहाँ पे रीबॉर्न हुआ है।
कि
ये जो है काफ़ी ज़्यादा अजीब बात है, लेकिन हमें यहाँ पे जो है उनके साथ निपटना ही पड़ेगा। तभी लोबरो बोलती कि आप मुझे जो वेंडरमोन है उससे जो है यहाँ पे निपटने का आदेश दीजिए। तो यहाँ पे लीजा बोलती कि मुझे पता है कि तुम बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, लेकिन मैं नहीं चाहती कि तुम उसे जो है लड़ाई करो, क्योंकि तुम यहाँ पे उससे जो है नहीं जीत सकती हो, क्योंकि जो वेडामोन है वही जो है असल में ड्रैगन है।
क्यों
तो यहाँ पे लोबरो बोलते हैं लेकिन उसको सील भी तो किया गया था ना। जिसके बाद यहाँ पे लीजा बोलती कि तुम यहाँ पे लगता है कि ड्रैगन की पावर को नहीं जानती हो, यहाँ पे ड्रैगन की जो पावर है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, वो यहाँ पे किसी भी नेशन को बड़े आराम से उड़ा सकती है और यहाँ पे उसके अंदर इतनी पावर है कि यहाँ पे कोई जो तलवार है या फिर कोई मैजिक है वो जो उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता है। अगर वो बदला लेने पाया तो वो जो है यहाँ पे कुछ भी कर सकता है। अब यहाँ पे लोबरो गुस्सा हो जाती है। इसके बाद लीजा बोलती कि मैं चाहती हूँ कि तुम अपना जो संयम है वो जो है यहाँ पे बना के रखो, क्योंकि एक दिन हमें जो है उनसे फाइटिंग करनी है।
है।
जिसके बाद यहाँ पे जो लड़का होता है ये अपने मन में सोच रहा होता है कि यहाँ पे मैंने जो है रीमुरु को यहाँ पे जो है मॉन्स्टर कहा, ये जो है मेरी सबसे बड़ी गलती थी, मुझे जो है यहाँ पे अपने फैसले पे कोई यहाँ पे रिग्रेट तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक जो है दिक्कत है, क्या पता कि यहाँ पे जो वेस्टर्न का मर्चेंट है वो भी जो यही चाहता था कि मैं यहाँ पे जो है रिमारू के साथ जो है फाइटिंग करूँ। जिसके बाद यहाँ पे लड़का बोलता है लेकिन हमें यहाँ पे जो डेमन लॉर्ड रिमारू है उसका क्या करना होगा। तो यहाँ पे लीजा बोलती कि हमारे पास कोई चॉइस नहीं है, हम जो है यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे रिमारू कोई भी जो है यहाँ पे गलत काम नहीं कर रहा और यहाँ पे जो चर्च है वो भी जो है उसे अपना दुश्मन नहीं मानता, इसलिए हम यहाँ पे उसका जो है कुछ भी नहीं कर सकते।
ते
तभी लड़का बोलता है लेकिन यहाँ पे वो जो है मॉन्स्टर के लिए पूरी जो बिल्डिंग है वो जो है बना रहा है, ये जो है काफ़ी गलत बात है। तो यहाँ पे लीजा कहती है कि मुझे नहीं लगता कि इसमें जो है कोई गलत बात है, इस कारण हम जो है उसका कुछ भी नहीं कर सकते।
ते
जिसके बाद यहाँ पे ओल्ड मैन बोलता है क्यों ना हम यहाँ पे रिमारू को अपनी टीम में मिला ले और यहाँ पे जो इंसान है उनके ऊपर जो है हमला करने के लिए बोल दें, जिसके बाद लोग जो है उसको अपना जो है दुश्मन समझने लग जाएंगे। तो यहाँ पे लीजा बोलती कि रिमारू ने पहले ही बोल दिया कि यहाँ पे वो जो है इंसानों के साथ फाइटिंग नहीं करना चाहता, वो बस यहाँ पे जो है अपनी बिल्डिंग को बना जाता है और एक पीसफुल लाइफ जीना चाहता है। वो यहाँ पे जो इंसान है उनको जो है प्रोटेक्ट करना चाहता है। यहाँ पे मुझे पता है कि उसने अभी जो है इंसानों के साथ कॉन्टैक्ट जो है नहीं बनाया, लेकिन यहाँ पे वो बहुत जल्द ऐसा जो है करने वाला है, इसलिए वो यहाँ पे जो इंसान है उनके ऊपर जो हमला है वो जो है नहीं करेगा। तो यहाँ पे जो लड़का होता है ये बोलता है इसका मतलब हम जो अभी रीमारू का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते और हमें यहाँ पे बस चुपचाप खड़े होकर जो तमाशा है वो जो है देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे लीजा बोलती कि तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, यहाँ पे हमें पहले जो है खड़े रह के यहाँ पे जो तमाशा है उसको देखना है ताकि हम यहाँ पे जो अच्छा मौका है उसका जो है इंतजार कर सके।
तब यहाँ पे ओल्ड मैन बोलता है लेकिन यहाँ पे जो रिमारू है उसका हम क्या करेंगे। तो यहाँ पे जो लीजा होती है बोलती कि मैंने कहा ना कि उसका जो है हम कुछ भी नहीं कर सकते। तभी यहाँ पे लड़का बोलता है क्या मैं यहाँ पे रीमारू को जो मारने की कोशिश है वो कर सकता हूँ। जिसके बाद यहाँ पे लीजा बोलती कि मेरा तो तुम बात मानो तो तुम यहाँ पे कुछ भी ना करो, क्योंकि तुम यहाँ पे जो रिमारू है उसको जो है दुश्मन बना दोगे हमारा। और रिमारू के साथ दुश्मनी करना यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा ही बेकार जो है फैसला हो सकता है। जिसके बाद हम देखते कि सीन चेंज होता है और हमें यहाँ पे सभी जो महाराज होते हैं वो दिखाए जाते हैं और इनके जो मेन किंग होते हैं ये बोलते हैं कि मैंने यहाँ पे तय किया कि मैं यहाँ पे जो टेम्पर टाउन है उसको जो है यहाँ पे रीबे करूँगा, वो भी जो है टेन थाउजेंड यहाँ पे जो है सोलोड। जिसके बाद ये लोग बोलते हैं कि टेन थाउजेंड सोलोड बहुत ज़्यादा होते हैं, ये इक्वल टू यहाँ पे जो है वन मिलियन कॉइन के बराबर होते हैं। जिसके बाद सभी लोग यहाँ पे जो है पैनिक करने लग जाते हैं। तभी जो महाराज होते हैं ये बोलते हैं कि तुम लोग यहाँ पे जो है शांत हो जाओ और पहले मेरी बात सुनो। अगर हम लोग उनको रीपे नहीं करते तो यहाँ पे जो है दिक्कत हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे जो रिमारू है वो जो है यहाँ पे वॉर को डिक्लेयर कर देगा। अगर उसने यहाँ पे वॉर डिक्लेयर कर दी तो यहाँ पे जो हम लोग मारे जाएंगे, क्योंकि रीमारू के साथ यहाँ पे बहुत सारे खतरनाक मॉन्स्टर है और साथ में जो स्टॉर्म ड्रैगन है वो भी जो हमारे अगेंस्ट हो जाएगा, जिसके बाद हमारी कंट्री का बचना जो है यहाँ पे लगभग नामुमकिन है। तभी यहाँ पे एक बंदा बोलता है कि मैं कब से आप लोगों को यहाँ पे जो है एक बात बोलना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पे एक जो डॉक्यूमेंट है वो जो है रिसीव हुआ है, वो भी जो है आज ही, जिसके बाद मैं आप सभी के साथ ये डॉक्यूमेंट यहाँ पे जो है शेयर करना चाहता हूँ। जिसके बाद ये डॉक्यूमेंट को निकालता है और ये बोलता है कि यहाँ पे जो बेमियन किंगडम है उसने जो यहाँ पे कहा कि वो टेम्पर किंगडम को सपोर्ट करेगी और उसने जो है हमारी नाकामियों के ऊपर यहाँ पे जो है मजाक उड़ाया है। जिसके बाद यहाँ पे सभी बंदे और भी गुस्सा हो जाते हैं। तभी यहाँ पे जो कैनाइट होता है वो यहाँ पे आ जाता है और ये बोलता है कि मैं आप लोगों को यहाँ पे एक इमरजेंसी जो रिपोर्ट है वो जो है देने आया हूँ, क्योंकि यहाँ पे ये जो अभी अभी जो गिल है उससे जो है आई है। जिसके बाद महाराज बोलते हैं ठीक है तुम बताओ कि आखिरकार तुम्हें कौन सी रिपोर्ट देनी है। असल में जो मास्टर रीमारू हैं वो जो यहाँ पे चेलेना फॉरेस्ट के अंदर जा रहे हैं और साथ में उन्होंने अपने आप को जो डेमन लॉर्ड है वो जो है डिक्लेयर कर दिया है। अब सही बंदे बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहे होते हैं। तभी एक और सोल्जर आ जाता है और ये बोलता है कि एक और रिपोर्ट है कि यहाँ पे जो डेमन लॉर्ड सैलमन है वो जो है हार चुके हैं, वो भी जो है रीमारू डेमन लॉर्ड के द्वारा। और यहाँ पे जो रीमारू डेमन लॉर्ड है उनको जो है यहाँ पे कंट्री का जो है नया डेमन लॉर्ड मान लिया गया है और यहाँ पे उनका जो डेमन लॉर्ड का नाम है वो भी जो है चेंज कर दिया गया है। जिसके बाद यहाँ पे जो किंग होते हैं ये बोलते हैं कि मैं अब समझ गया हूँ कि मुझे क्या करना है, और ये यहाँ पे सभी लोगों से माफ़ी मांगते हैं। ये बोलते हैं कि तुम सभी मेरी गलती की वजह से यहाँ पे जो है इन कंडीशन में पहुँच गए हो, इसलिए मैं यहाँ पे अपना जो पद है उसे जो है छोड़ देता हूँ और यहाँ पे मैं छोटे भाई को जो पद है वो जो है दे देता हूँ। यहाँ पे सही बंदे हैरान हो जाते हैं और ये बोलते हैं लेकिन ठीक है, यहाँ पे हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है, यही जो है बेस्ट ऑप्शन है।
ये
यहीं पे हम महाराज के छोटे भाई को देखते हैं जो यहाँ पे ऊपर से परेशान दिख रहा होता है, लेकिन नीचे नीचे वो स्माइल कर रहा होता है और जिसके महाराज यहाँ पे अपने छोटे भाई को राजा बना देते हैं।
हैं।
दोस्तों अब एपिसोड यहीं पे ख़त्म हो जाता है। अगर आपको एपिसोड अच्छा लगा है तो प्लीज़ नीचे comment कीजिएगा और यहाँ पे आप जो बाकी एपिसोड भी देख लीजिएगा, तभी आप स्टोरी को अच्छे से समझ पाएंगे। और साथ ही अगर आप पहली बार इस सीरीज़ को देख रहे हैं तो प्लीज़ जाके पहले सारे सीजन देख लीजिएगा, जिसके बाद इस सीजन पे आइएगा ताकि स्टोरी को आप कनेक्ट कर पाओ कि आखिरकार हो क्या रहा है।
जिस।
इसके बाद ही आप वीडियो को अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। चलो दोस्तों मैं अब वीडियो को यहीं पे जो है ख़त्म करता हूँ। उम्मीद है आपको वीडियो जो है अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ अगले एपिसोड के अंदर, जब तक के लिए बाय बाय।